हमारे पास next topic जो है करना वो है storage devices तो इसमें हम सबसे पहले discuss करेंगे कि storage devices जो है वो होती क्या है या storage हमारे पास होता क्या है तो storage क्या चीज़ है storage is used to store data information and programs permanently तो यह हमारे पास क्या है जो permanently data को save कर रही है या instructions को या information को या programs को वो क्या चीज़ होती हमारे पास storage हमने पहले main memory की बात की थी उसमें भी data save हो रहा था लेकिन वो क्या था हमारे पास temporary था अब जो हमारे पास ये memory है ये क्या है ये permanent है इसमें हमारे पास जो है किसलिए storage devices यूज होती है क्योंकि एक तो main memory जो है वो expensive होती है इसलिए उसकी जो capacity है वो limited होती है इसके अलावा वो temporary है उसे अगर हम permanent data के लिए save नहीं कर सकते यूज नहीं कर सकते जबकि जो storage devices है ये क्या है हमारे पास permanent में है और इनकी capacity भी क्या होती है ज्यादा होती है हाई capacity होती है नहीं इसमें data जो हमारे पास ज्यादा save हो सकता है अब different तरह की storage media है जो storage devices है वो use होती है तो इन तमाम जो storage devices हैं इनको हम कहते है non volatile और जो main memory होती है उसे कहते हैं volatile memory इसे कहते है non volatile memory क्योंकि ये permanent है ये volatile नहीं है ये disappear नहीं होती और इसे mean memory को हम क्या कहते है volatile memory तो अब इसमें अगर हम करें कि जो है storage devices इसके दो important हमारे पास functions आ जाते हैं पहले storage devices के वो हैं हमारे पास reading और writing reading क्या चीज़ है कि जो data हमने storage device में save किया हुआ है उस data को access करना जो है वो हमारे पास क्या आता है उस data को read करना और जो writing है वो क्या चीज़ है हमारे पास जो data को हम save कर रहे हैं ये क्या है save data को read करना reading क्या है annexing save data घ्रीक है कि जो हमारे पास save data उसे access करना और writing क्या है हमारे पास saving data किसी भी किसम के data को save करना हम writing कहते हैं उसे access करना हम क्या कहते है रीडिंग फर्दर आ जाता है हमारे पास कि different जो storage है उनकी हमारे पास characteristics या attributes क्या होती हैं तो हमारे पास इसमें characteristics आ जाता है तो characteristics जो main दो characteristics consider होती है हमारे पास storage medium की या storage devices की तो वो क्या है हमारे पास उनकी capacity और दूसरी चीज speed कि वो कितना data store कर सकती है For example, वो वन जीबी कर सकती है वन टेराबाइट कर सकती है या हमारे पास क्या है वो 100 MB कर सकती है कि उनकी capacity क्या है और speed क्या चीज़ हमारे पास कि कितना time लगता है डाटा को अक्सेस करने में या डाटा को स्टोर कराने में या डाटा को ट्रांसफर करने में कितनी जल्दी हम उसे काम कर सकते हैं क्या स्पीड है उसकी जो अक्सेस टाइम है जो कि हमारे पास मिली सेकंड में मेयर होता है तो यह चीज हमारे पास आजाती है जिस device का जितनी speed ज्यादा है वो computer यूज़ करेंगे तो computer पर काम करना हमारे लिए उतना असान होगा क्यूंकि हमारे पास उसे data को उतनी जल्दी से access कर सकते हैं हमें access करने के लिए data को ज्यादा wait नहीं करना पड़ेगा इसी में further हम जो चीज़ देखते हैं वो है basic units of data storage कि data storage के हमारे पास basic unit कों से हैं कि data storage हमारे पास किन units में major होती है अब इसमें हमारे पास basic unit जो है जो main basic unit storage का वो है हमारे पास bit bit जो है वो binary digit क्योंकि हमें पता है कि computer जो है वो हमेशा सिर्फ binary digits के साथ काम करता है या वो सिर्फ digitally काम करता है जिसे हम क्या कहते हैं zero और one तो bit जो है हमारे पास एक bit जो है वो एक वक्त में या zero को save कर रही होती है या one को save कर रही होती है one bits take one storage location in memory और एक bit जो है वो memory में एक storage location लेती है क्योंकि ये binary digit है इसलिए हम इसे क्या कह रहे है bit अब क्योंकि bit बहुत small unit है और इसको हर small unit को इसको accessible बनाना जाए इसे इसे इस पे काम करना जो है इतना efficient नहीं है तो हम क्या unit use करते हैं bite bite किसके equal है eight bits के equal है collection of eight bits is called bite it is used to store single character एक single character जो आपने save करना है वो हमारे पास किसमे होता है एक bite में save होता है आपने दो character करने है तो वो दो bites में होंगे इसी तरह से bite भी देखे हमारे पास सिर्फ कुछ character हो कर रही है तो हम अगर बड़े unit चाहिए तो हम prefixes use कर रहे होते हैं for example हम कहा देते है kilo bite kilo का मतलब क्या होता है thousand actually इसमें हमारे पास one zero two four bites के equal होता है एक kilo bite लेकिन हम इसे thousand bites ही round off करके consider कर लेते हैं कि kilo का क्या मतलब है kilo bites हमारे पास क्या मतलब है 1000 bites kilo का क्या मतलब होता है thousand यह हमारे पास prefix है जो हम thousand जिसके लिए इसी तरह से mega है मेगा में ہمارے पास क्या होता है कि टैन डेस डूपार सिक्स जो है उसके लहाद से आ जाता है कि हमारे पास इसमें वन जिरो टू फॉर किलो बाइट सा जाती है ठीक है यानि अगर इसे यह वली चीज इसमें आ जाएगी हमारे पास तो फर्दर यह है इसी तरह से मेगा बाइट है इसी तरह से हमारे पास गीगा बाइट आ जाता है तेरा बाइट आ जाता है जिसमें फुर्दर जो है इसी तरह से हमारे पास तीन का इसके लहाँ से इंक्रिमेंट होता जाता है कि मजीद जो उसमें वैलियूज हैं हमारे पास यूनिट बढ़ा होता जाता है कि पैस्टी उसकी इंकरीज होती जाती है जैसे अगर एक डिवाइस हमारे पास हम बिजाए उसके लिखने के के 1000 जो हमारे पास सबस्क्राइस भी हम उसे कह सकते हैं कि वो कितने की है वन जी-बी की है तो यूनिट नए को करने में लिखने के लिए जो है हम बड़े वाले यूनिट्स को यूज़ करते है यह हमारे पास आके थे basic units of data storage फर्दर इसमें आ जाता है हमारे पास data access methods data को access करने के method कौन से हैं तो हमारे पास सबसे first आ जाता है random access method random access method में क्या होता है कि हमारे पास जो data है वो किसी भी location से directly retrieve हो सकता है और तमाम जो locations हैं उनसे data हम same time में ही access कर सकते हैं इनको हम direct access method भी कहते हैं random access को और इसके अलावा जो यह तमाम storage devices हैं यह हमारे पास कौन सी storage devices होती है addressable कि हम इसे कहते हैं कि इसमें जो यह कौन सा मीडिया है addressable मीडिया है कि हमारे पास पूरा storage मीडियम है इसके हर का हमारे पास unique address होता है और उस address के जिरिए randomly data को select किया जा सकता है दूसरा method आ जाता है हमारे पास sequential method जिसमें data को access जो है वो sequentially किया जा रहा होता है हमारे पास second वाला कौन सा आ जाता है sequential access method इसमें जो है अगर हमारे पास for example data save है तो हमने यह different blocks है data के अगर हमने third वाले को access करना है तो हम यहां से move करेंगे move करते जो है यहां तक पहुंचेंगे directly यहां पे control नहीं आएगा तो यह हमारे पास क्या है sequential access method के जिसमें data को हम same order में retrieve कर सकते हैं तो यह हमारे पास कौन सा आ जाता है sequential access method इसकी example देखें तो जो हमारे पास पहले music वगारा के लिए कैसे tapes use होती थी उसमें अगर हमने next track करना होता था next song करना होता था तो हम forward का button press करते थे जिससे क्या है वो तमाम जो वो songs है वो forward होते थे वेट करते थे पिर हम उसे access कर सकते थे तो यह वाले method जो है यह कौन सा है हमारे पास sequential access का method जिसमें तमाम जो retrieving है वो एक order में हो रही है क्यानि अगर इसे retrieve करना है तो हम come time में करेंगे इसे retrieve करना है तो time ज़्यादा लगेगा यह आ जाते हैं हमारे पास success method next है हमारे पास different किसम की जो storage devices यूज़ होती है सबसे most common और जो technique है या device है जो mostly devices में यूज़ होती है वो है magnetic disk magnetic disk क्या है magnetic material को use करते वे it stores data using magnetic material की यह magnetic material की बनी होती है और यह इसी magnetic material के जरीए data को store कर रही होती है और data on magnetic disk is stored in tracks and sectors और इसमें जो magnetic disk में data होता है वो tracks और sectors के लहाज से save होता है अगर हम यह कह रहे हैं कि यह हमारे पास एक क्या है magnetic disk है तो इसमें further जो है अंदर different किसम की हमारे पास इस तरह से lines होती है जो हम क्या कह रहे होते हैं यह मुख्तलिफ tracks बने हुए है यह जो tracks हैं यह further divided होते हैं और इनको हम क्या कह रहे होते हैं sector तो यह जो है यह वाला area यह हमारे पास एक sector है और जो यह पूरी इस तरह से एक line है जो बनी वी यह हमारे पास क्या है track है तो each track on a disk is divided into sectors तो हर जो track है वो किसमे डिवाइट किया है sectors में और हर sector जो है वो 5-12 bytes of data जो है उसे store कर सकता है अब जो magnetic disk है यह मुख्तलिफ किसम की storage devices में यूज होती है जो most common magnetic disk है वो है हमारे पास कौन सी hard disk hard disk mostly computers में as a primary storage में device यूज हो रही होती है और इसे हम hard drive भी कहते हैं hard disk drive भी कहते है और most जो personal computer है उनमें hard disk होती है और यह तकरीबन जो है 8 terabyte जा उससे ज्यादा की भी इसकी capacity हो सकती है हमारे पास यह जो है यह different किसम की magnetic disk से ही मिलके बनी होती है different जो magnetic disk है वो एक हमारे पास इस तरह से कहलें कि spindle है या एक rod है जिसके उपर fix की गई होती है हमारे पास इस तरह से उसके इर्दगी जो हैं यह क्या है magnetic disks हैं और यह magnetic disk भी सारी की सारी जो है tracks में और sectors में divided है यह हमारे पास उसी तरह से इन में tracks आगे उसी तरह से इन में क्या आ जाते हैं? sectors आ जाते है इन में अगर यह जो बाहर वाला track है यह सारी जितनी hard disk हैं उन सब कर यह जो track है इसे मिला के हम कहते हैं cylinder और यह जो दर्मयान में है इसे हम कहते हैं spindle हर जो हमारे पास magnetic disk है उसके दो read और दो ही right heads होते हैं उसके लिए एक यह वाली side read करने के लिए और एक इसकी दूसरी वाली side read करने के लिए तो दो head होंगे एक read के लिए एक right के लिए यह हम कह सकते हैं read and write heads हैं दो read and write heads हैं यह एक side को read कर रहे हैं यह हमारे पास एक read and write head है और यह दूसरा read and write head है ताके दोनों sides को जो है वो data को read कर सके एकसेस कर सके data को save कर सके और जो हमारे पास different sectors हैं उनको combine करके हम इसमें cluster बनाते हैं और cluster जो है smallest unit of disk space है that stores data तो यह हमारे पास एक unit बन जाता है data को store करने का इसके अलावा इसमें हम जो इसकी speed है करते है RMP से यानि regulations per minutes के लहाज से करते हैं जो के mostly 4500 से लेके 15000 तक होती है hard disk की quality पे depend करते हुए किस तरह से hard disk की हमारे पास क्या चीज़ आगे कि यह magnetic disk है ठीक है इसमें magnetic disk जो है वो एक spindle पे arrange है और उस spindle के around वो move कर रही है hard जो magnetic disk है उसके दो दो read or right head है एक उपर वाली surface के लिए एक उसकी नीचे वाली surface के लिए तो इसमें हम फर्दर देखते हैं कि hard disk की performance criteria क्या है कि performance इसकी किस तरह से measure की जाती है तो इसमें पहला आ जाता है seek time दूसरी चीज़ है spindle speed तीसरी है हमारे पास latency तो जो seek time है यह क्या है यह हम इसकी positioning की performance कह रहे होते हैं कि जितना time required है correct location पे पहुंचने के लिए time required to reach correct location जिसके जरीए हम correct location पे जितने time में पहुंच सकता है read or write head वो time क्या है seek time तो जितना कम होगा उतनी उस hard disk की performance क्या है हमारे पास अच्छी है next आ जाता है spindle speed spindle speed क्या है कि जिस speed पे जो drive है वो data को transfer कर रही है यानि यह वाला spindle जितनी तेजी से move कर रहा है जितनी तेजी से वो data को transfer कर सकती है तो जो हम measure कर रहे है revelations per minute में तो यह हमारे पास आ जाता है क्या चीज़ के transfer speed next है latency latency है time required by the spinning platter to bring the desired data to read and write head कि जितना time लगता है spindle को move करके spinning जो platter है यह वाला जो इसके साइड़ों पे हम in hard डिस्क को क्या कहते है platters तो यह जो spin करके platter को जो time लग रहा है किसी desired data read or write head को सही desired data को bring करने में तो यह चीज़ हमारे पास कुन सी आ जाती है latency अगर इसको मज़ीद थोड़ा सा देखे हम यह हमारे पास है spindle यह भी move कर रहे है यह जितनी तेजी से move करेगा उतना तेज क्या होगा हमारा उतना fast क्या होगा transfer rate seek time क्या है कि हमारे पास यह जो read और right head है इसने move करके जो है जितनी देर में correct location पर पहुंचने और latency क्या है इसमे correct location पहुंचने के लहाँ से इदर जो further हमारे पास है कि कौन सा track इसमें से select करना है कौन सा sector select होना है वो कौन सा है हमारे पास क्या चीज़ है latency इसमें further हमारे पास concept आ जाता है external और removable hard disk हमने अभी शुरू में बात की थी कि जो hard disk है mostly computers की primary storage medium है और इसे हम hard drives भी कह रहे हैं अब वो जो primary storage medium है वो mostly computers के अंदर या laptop के अंदर जो है वो fix होता है उसे बार बार निकाला या change नहीं किया जा सकता तो वो हमारे पास internal hard disk होती है external या removable hard disk कौन सी hard disk है ऐसी hard disk जिसे हम USB connection या USB port या fire wireless port जो है उसके जिरिये computer से connect कर सकें और data को save कर सकें या data को वहाँ से access कर सकें तो ऐसी hard disk को हम क्या कहते है external या removable hard disk तो port क्या होता है कोई भी connection या interface जो provide कर रहा है जिसके जिरिये हम device को connect कर सकते है connection और interface जैसे हमने अगर headphone करना है तो headphone वाले port में हम लगाते हैं headphone को इसी तरह से USB यूज़ करनी होती है तो USB port में लगाते हैं तो वो क्या होते हैं connection होते हैं इंटरफेस होते हैं जो हमें mean जो motherboard है कम्प्यूटर के अंदर उससे connect कर रहे होते हैं जिसके साथ बाकी सारी भी devices connect होई वी होती है तो यह हमापस ports आ जाती है तो external removable hard disk कौन सी है जिने उन USB connections या ports के जरीए जो है computer से connect किया जा सके तो external removable hard disk किसलिए हम कर सकते हैं कि हमने बहुत large data जो है उससे transfer करना है तो अगर हम कोई छोटा medium यूज़ करेंगे या net के जिरीए send करेंगे तो बहुत time लेगा तो इसकी बजाए एक hard disk है काफी high capacity की hard disk है उसमें हम data को डालके तो दूसरे computer में या device में कर लेते हैं तो वहाँ भी usable रह जाता है हमने एक जगा से data दूसरी जगा लेके जाना है रख लें अगर किसी वज़ा से data में कोई issue आ जाता है तो हमारे पस data हमारा save पढ़ावा हो किसी और जगा भी अगर computer खराब हो गया या कोई भी इस तरह का issue है कि हम उसे access नहीं कर सकते तो हमारे पस एक extra copy जो है वो backup या extra copy गया है मजूद हो तो तब भी हम external या removable hard disk को use कर सकत हैं यह हमारे पस जो topic है यह IT की book में chapter number 5 में हैं आपने उसी में इसको read करना है external or removable hard disk तक आगे एक आपके पास topic miniature hard disk का भी दिया हुआ है जिसका मतलब क्या है कि small hard disk इस तरह की hard disk जिसे हम असानी से अपने पास पर्स में या pocket में रख सकते हैं और उसको data transfer के लिए use कर सकते हैं या क्या है हमारे पास different किसम के जो portable devices हैं जैसे कुछ media player है या क्या हमारे पास किसी किसम का digital camera है उसके साथ हम use कर सकें तो इस तरह की हमा future यानि small hard disks तो यहां तक जो है आपने इसको prepare करना है hard disk वाले topic को